हमको महुआई का घटना, बरईपट्टी की घटना, ये सब कुछ दिन में रिपोर्ट मिलते रहा है और इस बात को लेकर हमने एसपी से भी बात किया, हमने थाना प्रभारी से भी बातचीत किया।
नमस्कार मित्रों, आज हम पहुँचे हैं siwan जिला के जीरादेई विधानसभा क्षेत्र के सीपीआई एमएल के विधायक जो कि हमारे माननीय अमरजीतकुशवाहा जी हैं। हम इनसे आज आपको रूबरू कराएंगे और कुछ स्थानीय जानकारियाँ जो कि इनसे लेंगे और जो कि जीरादेई विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत कुछ घटना घट रही है उसके कार्यक्रम में हम कुछ बात करने वाले हैं। तो सर, आपको बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में।
आपके सभी दर्शकों को हमारे तरफ से प्रणाम, बहुत बहुत बधाई।
जी, सबसे पहले हम आपसे एक सवाल करना चाहते हैं, जैसे कि आप जैसे कि आपके क्षेत्र में जो अभी ये घटना घट रही है, जैसे कि तीन चार घटना घटी है, जैसे कि आपका जगदीशपुर हो गया और आपका क्या महुई हो गया और बनिया टोली हो गया और कल का एक घटना घटा है जो कि बरईपट्टी में, तो इस घटना को लेकर आप अपना क्या प्रतिक्रिया देंगे?
देखिए, बात बिल्कुल सही है कि आज के दौर में
जी।
अपराध की कुछ घटनाएं हमारे इस क्षेत्र में बढ़ी हैं।
जी।
शराबबंदी है सरकार की ओर से, लेकिन सच्चाई यही है कि शराब की तस्करी ज़ोरों शोर से चल रहा है और अभी तक सरकार इसको सही से लागू करने में फेल्योर रही है। और हम लोग का ये पूरा इलाका सीमावर्ती इलाका है, उत्तर प्रदेश से सटा हुआ इलाका है। इस नाते शराब की तस्करी के अभी लगातार धंधा चलता है। अभी हमको महुआई का घटना, बरईपट्टी की घटना, ये सब कुछ दिन में रिपोर्ट मिलते रहा है और इस बात को लेकर हमने एसपी से भी बात किया, हमने थाना प्रभारी से भी बातचीत किया। उन लोगों ने अपराधियों को पकड़ने के लिए हमसे आश्वासन भी दिया, लेकिन जो रिपोर्ट है अभी तक कार्रवाइयाँ नहीं हुई। यह दुखद घटना है और हम अभी भी आपके चैनल के माध्यम से प्रशासन से कहेंगे कि पिछले दिनों रामगढ़ में भी एक चोरी की घटना हुई थी, लाखों रुपए की चोरी हुई थी और इस सीमावर्ती इलाके में कई हत्याएं भी हो गई। अभी चैनपुर में भी आपने देखा हत्या हुआ, इधर हरपुर में हत्या हुआ। तो इन शराब के तस्करी की वजह से शराब के धंधा में संलिप्त जो लोग हैं वो चोरी भी कर रहे हैं, वो शराब की तस्करी भी कर रहे हैं और हथियार लेकर के प्रदर्शन भी कर रहे हैं। तो ये चिंता का विषय है। अभी हाल ही में बिहार में सरकार बदली है, महागठबंधन के नेतृत्व में नई सरकार बनी है। आप जानते हैं कि अभी मंत्रिमंडल का विस्तार हुआ है, लेकिन ये सच्चाई है कि अभी भी जो है चौबीस तारीख को सरकार का फ्लोर टेस्ट होना है, बहुमत सिद्ध करना है, उसके बाद नए स्पीकर का चुनाव होना है। तो मैं समझता हूँ कि यह नई जो सरकार है अपने पूर्ण रूप से काम काज संभालने में लग जाएगी और उसमें हम लोग सरकार में भी शामिल हैं। एक तरह से संपूर्ण रूप से सरकार का हम लोगों ने समर्थन किया है। अब ज़रूर मंत्रिमंडल में हम लोग नहीं हैं, लेकिन हम लोग कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनाए हैं और इस नाते हमारी ये कोशिश होगी कि हम सरकार के सभी मंत्रियों से और जिन जिन विभागों से, खासकर गृह विभाग से जुड़ा हुआ मामला है, इस पर बातचीत करेंगे और हम लोग की प्रयास होगी कि इस तरह की घटना पर रोक लगे। अभी हम खुद siwan निकल रहे हैं, आज जा रहे हैं, हम डीएम से भी बात करेंगे। मामला तो लॉ एंड ऑर्डर का है, लेकिन संपूर्ण जिला के मालिक हैं डीएम और संपूर्ण प्रशासनिक जिम्मेवारी उनको है। इस नाते हम अभी आप जान रहे हैं कि पूरे बिहार में अकाल की स्थिति हो गई है। बारिश नहीं होने की वजह से धान की रोपनी भी पूर्ण रूप से नहीं हो सकी और जो रोपनी हो गई है उस उन फसलों को भी पानी नहीं मिल रहा है। और हमारे siwan ज़िला में जो नहर है, हम देख रहे हैं कि नहरों में भी पानी बहुत कम आ रहा है और नहरों की सफाई नहीं होने की वजह से अंतिम छोर तक पानी नहीं पहुंच रहा है। तो लगातार किसानों की शिकायत हमारे पास आ रही है। तो हम लोगों ने आज तय किया है कि ग्यारह बजे डीएम से मिलेंगे तो उनसे भी ये चर्चा करेंगे। और अगर तमाम कोशिशों के बावजूद अगर अपराधियों पर रोक नहीं लगेगा, घटनाएं नहीं रुकेगी, तो निश्चित तौर पे हम लोग आगे और बड़े कार्यक्रम के बारे में सोचेंगे, सरकार पर दबाव बनाने के बारे में सोचेंगे। जनता की पहलकदमी की भी ज़रूरत होगी तो पहलकदमी लेकर के एसपी के ऊपर दबाव बनाने की कोशिश करेंगे।
जैसा कि पहले जो शिक्षा मंत्री थे वो खास करके कैसे चलाते थे, कैसे नहीं चलाते थे, लेकिन अभी जो नए में शिक्षा मंत्री हैं खास करके वो अपना ऐलान कर चुके हैं कि हाँ हम अभी शिक्षा का जो व्यवस्था है वो पहले से बेहतर देंगे।
देखिए, शिक्षा के बारे में हमारी पहले से ही समझ रही है कि नीतीश जी जब शुरू में बिहार के सत्ता को संभाले थे तो एक अच्छा योजना उन्होंने लिया था। बिहार में शिक्षा को ठीक करने के लिए एक शिक्षा आयोग का गठन किया था और देश के जाने माने शिक्षाविद मुचकुंद दुबे को बुला करके उन्होंने उस आयोग की जवाबदेही सौंपी थी। उन्होंने पूरे बिहार के शिक्षा को ठीक करने के लिए एक सजेशन भी दिया था, जिसमें कॉमन स्कूल सिस्टम प्रणाली लागू करने की बात आई थी। हम लोग शुरू से मांग कर रहे हैं कि बिहार में कॉमन स्कूल सिस्टम प्रणाली लागू हो, लेकिन केंद्र सरकार की जो एजुकेशन पॉलिसी है उसके तहत पूरे शिक्षा जगत को प्राइवेट हाथों में देने की योजना है। और माने शिक्षा जो है से धीरे धीरे सरकार अपने हाथ खींचते जा रही है। इस योजना के तहत ये पॉलिसी लागू नहीं हो पा रहा है। निजीकरण की योजना बिल्कुल गलत है। अगर सार्वजनिक सेक्टर की जो क्षेत्र में माने शिक्षा प्रणाली रहे और पूरी तौर पे इस पर सरकार जोर दे तो शिक्षा व्यवस्था ठीक हो सकता है। अभी हम देख रहे हैं कि नीतीश जी ने पिछले अपने शासनकाल में जो वादा किया था, कहा था कि हम इंटर कॉलेज हर पंचायतों में खोलेंगे, तो कागज़ों में तो सरकार के द्वारा खोल दिया गया। हम देखें कि जितने मिडिल स्कूल थे उसको अपग्रेड करके हाई स्कूल और हाई स्कूल को अपग्रेड करके इंटर कॉलेज प्लस टू बना दिया गया। लेकिन जब हम उन विद्यालयों में जाते हैं तो देखते हैं कि एक तो इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्कुल ही नहीं है, भवन नहीं है, बेंच नहीं है और इसके साथ ही साथ हम लोगों ने ये भी देखा है कि किसी भी विद्यालय में शिक्षक नहीं है, बहुत कम शिक्षक हैं। तीन चार शिक्षकों से हाई स्कूल और प्लस टू की पढ़ाइयाँ होती हैं। तो व्यवस्था तो बहुत ही ख़राब है, बहुत बदहाल स्थिति है शिक्षा की। और नई सरकार बनने के बाद आपने कहा कि शिक्षा मंत्री ने घोषणा किया है एक नई सोच के तहत शिक्षा को ठीक करने की योजना लेने के बारे में वो कह रहे हैं, तो हम लोग भी इसमें शरीक हैं और हम लोग प्रयास करेंगे कि जो बदहाल स्थिति है उसको ठीक किया जाए। लेकिन एक बड़ी चुनौती भी है, ये इतना आसान नहीं है शिक्षा जगत को ठीक करना। लंबे समय से सारे स्ट्रक्चर ख़राब हो गए हैं, तो एक ये बड़ा काम है और हमारी भी प्राथमिकता हमेशा शिक्षा को ठीक करना रही है और इसी नाते हम सभी स्कूलों का विजिट किए हुए हैं। जहाँ तक मीडिया वाले भाइयों के साथ जो दुर्व्यवहार होता है गलत है, मैं इसकी निंदा करता हूँ। कोई भी मीडिया के भाई अगर जा रहे हैं तो मामले को उजागर करना चाहते हैं, ये अच्छी बात है और ये नहीं होना चाहिए।
देखिए आप देख सकते हैं छोटा सा इंटरव्यू कैसा लगा। हमारा इंटरव्यू अच्छा लगेगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और।